नमस्ते, आप सबका वेलकम है Simran Ki Rasoi में।
आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ इतने बढ़िया से लड्डू जिसे आप मकर संक्रांति और लोहड़ी पर बना सकते हैं। और ख़ास बात यह है कि ये इतने हेल्दी है, इतने टेस्टी है ना। देखिए वैसे हम पिन्नी गोंद के लड्डू तो बनाते ही रहते हैं सर्दियों में, पर आप एक बार ये ज़रूर ट्राई कीजिए। ये इतने बढ़िया और ख़ास बात यह कि ड्राई फ्रूट से भरपूर, चीनी नहीं इस्तेमाल हुई, इसमें गुड़ ही इस्तेमाल हुआ है और ये इतने बढ़िया लड्डू लगते हैं ना। ख़ास बात ये कि इसमें ना ही आपको गैस की ज़रूरत है, बहुत ही आसानी से बन जाते हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। और इसके लिए मैंने यहाँ पर ले लिए तिल। अब देखिए सर्दियों में ना सबसे ज़्यादा जो सेवन का हम करते हैं ना तो वो तिल का ही होता है और करना भी चाहिए, हमारे शरीर के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद है क्योंकि ये गर्म होते हैं तो हमारे शरीर को भी सर्दियों में गर्म रखते हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं लड्डू को। यहाँ पर मैंने एक मिक्सर जार ले लिया है और इसके अंदर मैं डाल रही हूँ 250 ग्राम तिल और इसे ढक लेंगे। और इसे आपको पूरा नहीं पीसना है, दरदरा ही पीसना है, यानी मिक्सर को आपको पल्स मोड पे चलाना है। थोड़ा चलाए फिर बंद करें, ऐसे करके दरदरा ही पीसे। अगर पूरा पाउडर बना लेंगे तो फिर मज़ा नहीं आएगा खाने में। इस तरह से दरदरा पीस लेना। उसके बाद ना आधा कप खजूर बीज निकाल लीजिएगा और एक कप जितना गुड़, ब्राउन वाला या सफ़ेद वाला जो आपके पास हो, और इसे भी ढककर पीस लेना है। उसके बाद एक कप देसी घी डालकर इसे ढककर फिर से पीस लें। यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने इसे अच्छे से पीस लिया। देखिए कुछ इस तरह से हो जाएगा। अब एक बर्तन ले ले बड़ा सा और उसके अंदर ये आपको डाल देना है। अब इसी के साथ सारी चीज़ें डालेंगे जो इसका और भी स्वाद बढ़ाएगी। बारीक कटे हुए बादाम, किशमिश दो तरह की हम डाल रहे हैं, एक काली वाली और एक नॉर्मल आती है वो। बारीक कटे हुए काजू भी मैंने डाल दिए हैं और सारे ड्राई फ्रूट्स मैंने आधा आधा कप डाले हैं। आधा कप मैंने ये सूखे नारियल को कद्दूकस यानी कि ग्रेट कर लिया था वो। एक चौथाई चम्मच काली मिर्ची पाउडर, आधी चम्मच सौंठ का पाउडर, आधी चम्मच गंठोड़ा पाउडर, एक चौथाई चम्मच इलायची का पाउडर और एक चम्मच खसखस यानी कि पॉपी सीड, एक चम्मच मगज के बीज। इन सभी को हमें देखिए इस तरह से कूटना है। सिलबट्टे पे जैसे हम कूटते हैं ना, उसी चीज़ से आपको देखिए इस तरह से कूट लेना है इसे थोड़ा सा। उसके बाद हाथों से आपको इसे अच्छे से मिक्स करना है। अब देखिए गंठोड़ा पाउडर, सौंठ का पाउडर, काली मिर्ची पाउडर, ये सारी चीज़ों का इतना बढ़िया स्वाद आता है ना। और गंठोड़ा पाउडर देखिए साबुत गंठोड़ा भी आते हैं, उसे आप घर पर भी पीस कर पाउडर बना सकते हैं या फिर आप चाहें तो मार्केट से भी पाउडर लेके आ सकते हैं। मिक्स करने के बाद मैंने इसके अंदर आधा कप घी और डाल दिया है। आप चाहे तो इसकी जगह पर ऑलिव ऑयल या फिर नारियल का तेल या फिर तिल का तेल भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मैंने घी का इस्तेमाल किया है और अच्छे से इसे मिक्स कर लिया है। मिक्स करने के बाद अब इसके हम लड्डू बना लेंगे। देखिए बिना गैस जलाए इतने बढ़िया लड्डू बनेंगे ना, और स्वाद तो इसका क्या बताऊँ इतना मज़ेदार आएगा ना। देख सकते हैं इतने ड्राई फ्रूट से भरपूर, साथ ही साथ हेल्दी।
एक महीने से ज़्यादा आप इसे स्टोर कर सकते हैं, पंद्रह दिन बाहर रख सकते हैं और पंद्रह दिन फ्रिज में भी रख सकते हैं। तो देख सकते हैं तैयार है और लड्डू की साइज़ आपके ऊपर है, आप इसे बड़े भी बना सकते हैं और इससे छोटे भी। तो मकर संक्रांति लोहड़ी पर आप इसे ज़रूर बनाएं और जाते जाते मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। आज के लिए बस इतना ही, कल फिर मिलती हूँ एक न्यू रेसिपी के साथ। तब तक के लिए खाए पिए एंजॉय कीजिए। Thank you for watching.